आजम बात कर रहे हैं कोलकता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में हुए इस विवाद के बारे में कॉलेज प्रिशासन ने हाल ही में दस लोगों को निश्कासित किया है इनमें डॉक्टर, हाउस टाफ और इंटर्न्स भी शामिल है ये सब क्यों हुआ आए जानते हैं पूरी कहानी इन सबी पर गंभीर आरोप लगे हैं जिन में से कुछ काफी चौकाने वाले हैं आरोप ये है कि लोग दूसरे चात्रों को धमकाते थे और अगर उनकी बात नहीं मानी तो उनका एक्जाम फेल करवा देंगे या उन्हें हॉस्टल से निकाल देंगे ऐसी धमकिया देते थे इतना ही नहीं इन पर आरोप ये है कि अपने जूनियर्स को एक खास राजनेतिक दल से जोडने के लिए मजबूर भी करते थे सोचिए ये सब यहीं नहीं रुका यौन उत्पीडन, पैसों की जबरदस्ती, वसूली और जूटे F.I.R. दर्ज करवाने जैसे गंभीर आरोप सामने आये हैं इन सभी आरोपों के बाद कॉलेज प्रशासन ने विशेश कॉलेज काउंसिल की मीटिंग बुलाई और जाज कमीटी की रिपोर्ट के आधार पर दस लोगों को निश्कासित कर दिया है आपको बता दे इन सभी निश्कासित लोगों में से एक का नाम है आशीश पांडे जो पूर्व प्रिंसिपल संदीब घोश के करीबी भी है संदीब घोश को CBI ने वित्य अनिमताओं और भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफतार किया था ये पूरा मामला तब और भी गंभीर हो गया जब कॉलेज में एक जूनियर डॉक्टर के रेप और हत्या के बाद अन्य जूनियर डॉक्टरों ने लिखित शिकायत दी कॉलेज में धमकियों का एक ट्रेंड सा चला है अब प्रशासर ने कड़ा रुक अपनाया है और यौन उत्पीरन के आरोपो पर एक विशेश कमिटी के सामने पेश करने के लिए नाम भी भेजे है इसका मतलब ये है कि जो दोशी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कड़ी कारवाई तो होगी ही ये थी आरजीकर मेडिकल कॉलेज के विवादा अस्पत कहानी में नया मोड ये घटना एक बड़ा उधारन है कि कैसे शेक्षिक संक्थानों में अनुशासन और न्याय को बनाए रखना जरूरी हो जाता है शनिवार को दस लोगों को निश्कासित कर दिये जाने के बाद डॉक्टर हाउस्टाफ इंटर्न इन सब पर धंक्या देने यौन उत्पीडन पैसे की जबरदस्ती वसूली और जूटे फायार दर्ज करवाने के आरोप लगे आशा है इस घटना से हम सब कुछ सीखेंगे हमें अपनी शैक्षिक संस्थानों को सुरक्षित और सम्रुद बनाना है क्या सोचते हैं आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए अपनी राय और देश-दुनिया की सभी खबरों के लिए भी जुड़े रहिए जनसत्ता के साथ शुक